हेलो दोस्तों, आज हम कौटिल्य के द्वारा दिए गए कुछ सिद्धांतों में से सप्तांग सिद्धांत पर चर्चा करेंगे कि कौटिल्य के ने सप्तांग सिद्धांत का प्रतिपादन किया, सप्तांग सिद्धांत में क्या उल्लेख किया गया है। कौटिल्य के अनुसार जिस प्रकार मनुष्य का शरीर सात अंगों से मिलकर बना होता है, यानी कि मनुष्य के शरीर के मुख्य सात अंग होते हैं, उसी प्रकार राज्य भी मुख्य रूप से सात अंगों से मिलकर बनता है, जिसके, जिसमें जिसमें पहला जो अंग है वो है स्वामी या राजा। राजा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। राजा या स्वामी को शारीरिक, आत्मिक, मानसिक एवं बौद्धिक गुणों से युक्त होना चाहिए, जिसे कौटिल्य ने आत्मसम्मत यानी कि आत्मसम्मत की संज्ञा दी। कौटिल्य ने राजा के लिए दिनचर्या का निर्धारण भी किया कि राजा को किस प्रकार की दिनचर्या का पालन करना चाहिए। उसने राजा के गुणों को महत्वपूर्ण मानते हुए उत्तराधिकार के संदर्भ में स्पष्ट कहा कि राजपद का उत्तराधिकारी वही होना चाहिए जो योग्य हो और जिसमें जिसमें एक राजा होने के गुण हो। राजा के, कौटिल्य ने राजा के कुछ कर्तव्य भी बताए हैं, जैसा पहला कर्तव्य है प्रजा का कल्याण करना। राजा का महत्वपूर्ण कार्य होता है कि प्रजा का कल्याण करे। दूसरा कार्य बताया है प्रजाजनों को कर्तव्य पालन की सीख देना। राजा का कार्य है कि प्रजा को उनके कर्तव्यों का पालन कराते रहना ताकि शासन व्यवस्था का संचालन बेहतर तरीके से हो सके। तीसरा कार्य है संयम बरतना व प्रजाजनों को प्रसन्न रखना। राजा का जो कार्य है वह संयम बरतना है। राज्य को संयमी होना चाहिए और उसका उद्देश्य जनता को के कल्याण होना चाहिए, जनता खुश रहे, उसका यह, उसका फोकस इसी पर होना चाहिए। चौथा कार्य है विधायी, न्यायिक, प्रशासनिक व अन्य कर्तव्य। राजा के विधायी विधायी कार्यों का प्रमुख राजा होता है, न्यायिक प्रशासनिक कार्यों का भी प्रमुख राजा या स्वामी होता है। दूसरा महत्वपूर्ण अंग है आमात्य या मंत्री। आमात्य या मंत्री को कौटिल्य ने राजा व आमात्य को गाड़ी के दो पहिए की उपमा दी है, जो एक दूसरे के बिना बेकार है, यानी कि मंत्री के बिना राजा नहीं चल सकता। कौटिल्य ने मंत्री परिषद के अध्यक्ष को महत्वपूर्ण माना है। उन्होंने मंत्रियों के वेतन का भी समर्थन किया कि मंत्रियों को समय समय पर वेतन दिया जाना चाहिए। कौटिल्य ने मंत्रियों की योग्यता का उल्लेख किया है कि मंत्रियों की योग्यता क्या क्या होनी चाहिए, मंत्री योग्य होना चाहिए जो राजा को शासन से संबंधित सलाह दे सके और राजा की इसका की सहायता कर सके। तीसरा महत्वपूर्ण अंग है राज्य का कोष। कौटिल्य के अनुसार कोष वृद्धि एक शक्तिशाली राज्य का आधार है, क्योंकि एक शक्तिशाली कोष के द्वारा ही एक मजबूत सेना का निर्माण किया जा सकता है। उसके बिना मजबूत सेना का निर्माण करना मुश्किल है, क्योंकि कोष अगर नहीं होगा तो एक सेना का रख रखाव, उसकी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं करवाई जा सकती, जिसके लिए कौटिल्य ने एक कुछ सिद्धांतों का उल्लेख किया है, जिसमें पहला सिद्धांत है परिपुष्टि सिद्धांत।
यानी कि जो पहले से है ऑलरेडी उसको पुष्ट करना। कौटिल्य के अनुसार धन की प्राप्ति उद्योगों पर, जो उद्योग हैं राज्य के अंतर्गत, उन पर कर लगाकर होनी चाहिए। लेकिन जब उद्योग आरंभ में हो, यानी जब उद्योग शुरू किया गया हो, तब उस पर कर कम से कम होना चाहिए। दूसरा है इसके अंतर्गत दौर्लभ्य का सिद्धांत। कौटिल्य के अनुसार ऐसी दुर्लभ सामग्री जो राज्य के लिए अत्यधिक उपयोगी है, जो उपयोगी चीज़ें हैं, उनको कर मुक्त करना चाहिए राज्य को। और तीसरी बात बताई है कौटिल्य ने, कर मुक्ति का सिद्धांत। कौटिल्य के अनुसार जीवन में ऐसे विशेष कारण होते हैं जिनके अत्यधिक महत्व के कारण कर मुक्त रखना चाहिए उनको, जैसे संस्कार, व्रत, यज्ञ, दान, ऐसे कार्यों को करों से मुक्त कर देना चाहिए। चौथा महत्वपूर्ण अंग माना है दंड को। प्राचीन भारतीय चिंतन को दंड नीति भी कहा जाता है, क्योंकि दंड पर महत्वपूर्ण फोकस किया जाता है इसमें। अपराध के अनुसार दंड दिया जाना चाहिए तथा गर्भवती स्त्रियों को दंड नहीं दिया जाना चाहिए। वर्ण व्यवस्था के अनुसार दंड देने की व्यवस्था, अर्थात एक ही अपराध के लिए कौटिल्य ने ऊँचे व्यक्ति को कम दंड देने का समर्थन किया है। यानी कि जो बड़े पद पर है या बड़ी सामाजिक स्थिति रखता है उसको कम दंड देने का की बात कौटिल्य के द्वारा कही गई है। कौटिल्य ने दैहिक, कापिक, आर्थिक दंड का समर्थन किया। दैहिक मतलब शारीरिक दंड, आर्थिक दंड और कापिक दंड का उल्लेख किया है। दंड के अंतर्गत सेना को भी शामिल किया गया है। इसके अंतर्गत हाथी, घोड़े, रथ, पैदल चतुरांगनी सेनाएँ, पुलिस, इनका, इनको शामिल किया जाता है। और राजा और प्रजा दोनों को ही दंड के अधीन रखा गया है। दुर्ग अगला महत्वपूर्ण अंग है दुर्ग। दुर्ग से तात्पर्य है कि जो राजधानी है वो कैसी होनी चाहिए, वो एकदम घिरी होनी चाहिए, यानी सुरक्षित हो। राजधानी ऐसी हो जो सुरक्षित हो ताकि आक्रमणों को झेलने में आसानी हो और बाह्य आक्रमणों से बचा जा सके तथा उचित समय मिल सके तैयारी के लिए। इसके लिए कौटिल्य ने दुर्ग को महत्वपूर्ण माना है और दुर्ग की तुलना भुजाओं से की है। दुर्ग को शासन के चार समान भागों में विभक्त किया गया है और इसमें चार प्रकार के दुर्ग बताए हैं कौटिल्य के द्वारा। पहला है औदिक दुर्ग। औदिक दुर्ग से तात्पर्य होता है जो ऐसा दुर्ग जो पानी से घिरा हुआ हो। जैसे अगर राजस्थान में अगर हम देखें तो भैंसरोडगढ़ का किला है और जल दुर्ग, झालावाड़ का जो किला है जल दुर्ग, तो ये जल दुर्ग है, औदिक दुर्ग बोलते हैं। दूसरा दुर्ग है पार्वत दुर्ग, ऐसा दुर्ग जो पर्वतों से घिरा हुआ हो। तीसरा दुर्ग होता है धानवन दुर्ग, जो मरुस्थल में जिसकी स्थिति हो वहाँ तक पहुँचने में बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़े। और चौथा दुर्ग होता है वन दुर्ग, जो जंगलों से घिरा हुआ हो। इस प्रकार कौटिल्य ने दुर्ग व्यवस्था का उल्लेख किया है। अगला है जनपद। कौटिल्य के अनुसार जनपद प्रशासन की एक इकाई थी। जनपद की सबसे छोटी इकाई ग्राम है। दस गांवों को मिलाकर संग्रहण नामक बड़ा गाँव बनता था और 200 गांवों को मिलाकर के खारवटिक नामक नगर बनते थे और 400 गांवों को मिलाकर के द्रोणमुख बनते थे। 800 गांवों के मध्य स्थानीय नामक नगर बसाना चाहिए।
ग्राम की शासन व्यवस्था के संचालन हेतु ग्रामिक नामक अधिकारी की नियुक्ति होती थी। सीमा विवाद की स्थिति में समाधान पंचग्रामिक नामक अधिकारी करता था। अगला महत्वपूर्ण अंग है मित्र। कौटिल्य के अनुसार राज्य की उन्नति के लिए एवं विपत्ति के समय राज्य की सहायता के लिए मित्रों का होना आवश्यक है, क्योंकि अच्छे मित्र परिस्थिति में राज्य के लिए आवश्यक होते हैं और मित्रों के बिना किसी भी राज्य के लिए शासन करना थोड़ा चुनौतीपूर्ण होता है। Thank you.